सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खा।
आज 15 अप्रैल है, 15 अप्रैल 2021। कल बाबा साहब का जन्मदिन था, 14 अप्रैल। और 15 अप्रैल के दिन जो जन्मदिन है वो है Ambedkar भवन रानी झांसी रोड का। 1951 में, आज से ठीक 70 साल पहले, बाबा साहब Ambedkar ने एक पत्थर लगाया, एक उद्घाटन किया, जो जमीन उन्होंने 1946 में पैंतालीस सौ रुपये यानी साढ़े चार हजार रुपये की लीज पर ली, जिसकी कीमत आज लगभग 2000 करोड़ रुपए है। वो कनॉट प्लेस के पास है, संसद के बहुत ज़्यादा पास है, दिल्ली के अंदर है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी समाज के लिए जगह है। उसमें जो पत्थर लगाया हुआ है, जो आप यह चित्र में देख रहे हैं, वो उसका फाउंडेशन स्टोन बाबा साहब Ambedkar ने रखा था। उसमें एक लाइन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो लाइन है saviour, the saviour of untouchables of India. ये जो सेव शब्द है, सेवियर शब्द है, ये सेव जैसे आप अपना फोटो सुरक्षित करते हैं, सेव करते हैं, जैसे आप अपना फाइल कंप्यूटर में सेव करते हैं, अपना काम सेव करते हैं, यानी कि अनटचेबल्स जो भारत के हैं, जो भारत के अछूत हैं, उनका रक्षक, सेवियर यानी रक्षा करने वाला। अब ये रक्षा कौन कर रहा है, रक्षा कौन कर रहा है? ये वो जो भवन, जो जमीन जिसका स्टोन बाबा साहब Ambedkar ने रखा, उसके लिए उन्होंने कहा है कि ये पूरे भारत के अछूत लोगों की रक्षा करने वाली जगह है। यानी कि ये जो जगह है ये पूरे भारत की है। इसका जो नाम है the schedule caste welfare association Delhi के नाम से है, Delhi schedule caste welfare association. मगर दिल्ली का मतलब ये नहीं है कि ये दिल्ली वालों की हो गई या दिल्ली की है। इसका मतलब ये है, जो नीचे की लाइन है, कि ये पूरे भारत के अछूतों की रक्षक है। इसलिए पूरे भारत का जो सपना बाबा साहब Ambedkar ने देखा था वो उस पत्थर में लिखा हुआ है जो आप यहाँ देख रहे हैं, जो आप Ambedkar भवन जाकर देख सकते हैं, समझ सकते हैं। दरअसल ये जो 2000 करोड़ रुपए की आज के समय जो ज़मीन है, इतना बड़ा टुकड़ा है, ये बहुत बेशकीमती इसलिए नहीं है कि ये आज के समय 2000 करोड़ का है। ये इसलिए है कि जो लगभग आज के समय जो 1 अरब और 20 करोड़ जो लोग हैं, जिनको बाबा साहब ने सबको बैकवर्ड कहा था, वो सब लोग यहाँ यूनाइट हों, यहाँ बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार की गैदरिंग आसानी से हो जाती है। यहाँ वो अपनी, अपने डेवलपमेंट की, अपने देश के डेवलपमेंट की, अपने विकास की बहुत सारी रचनाएं, संरचनाएं, बहुत सारा क्रिएशन कर सकते हैं। पूरा भारत यहाँ आ सकता है, पूरे भारत के लिए ही आदेश है, क्योंकि जब saviour of untouchables of India वो लिखते हैं तो पूरे भारत की बात करते हैं। बाबा साहब ने इसका एक संविधान भी बनाया हुआ है, आप वो संविधान लेके पढ़ सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक इंटरव्यू दे रहा हूँ जो आज के समय के 2010 से वहाँ के प्रधान चले आ रहे हैं। दरअसल ये सारे ही जो लोग हैं जो आप यहाँ पट्टिका पे देख रहे हैं और जो नाम हैं जो लिखे हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं। ये उस समय जो अवेलेबल लोग थे वही हैं और इनके वंशज चले आ रहे हैं। जैसे सारी प्रॉपर्टियों पे वंशजों का कब्जा होता है, वैसे भी इनको डर लगता है कि ये हमारे हाथ से ना निकल जाए। दरअसल ये बाबा साहब ने जो जगह बनाई थी, ये पूरे भारत के अनटचेबल्स को सेव करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए जगह ली थी, मगर हो उल्टा रहा है। इसका उल्टा ये हो रहा है कि जो कुछ अधिकार वो लेके आए थे वो सारे चले गए और ये जगह किसी काम की रही नहीं। इसको जगह को काम को बनाने के लिए दिल्ली के सभी लोगों को, जो शेड्यूल कास्ट वेलफेयर एसोसिएशन या Delhi schedule caste welfare association है, और पूरी इंडिया के लोगों को इसमें आना चाहिए, इसमें मेंबरशिप लेनी चाहिए। बहुत ज़्यादा रुकावटें हैं क्योंकि मेंबरशिप किसी को दी नहीं जाती है, तो पूछना चाहिए क्यों नहीं दी जाती है, क्या बात है। कहीं कोर्ट वोर्ट का बहाना लगा देते हैं, कहते हैं कि कोर्ट का ये केस है, कोर्ट का वो केस है। कोर्ट के केस भी किसी सरकार ने नहीं डाले हुए हैं, कोई बाहर के लोगों ने नहीं डाले हुए हैं, यहीं के लोगों ने डाले हुए हैं। वो भी इसलिए है कि यहाँ काम होना चाहिए। कोर्ट का बहाना लेके काम को रोकने का मतलब है Ambedkar भवन पे बाबा साहब के सपने को तोड़ना, मरोड़ना। बाबा साहब Ambedkar जो संविधान में सबकी बात करते हैं, ऐसे कैसे हो सकता है कि Delhi schedule caste welfare association में वो सभी लोगों का, जितने भी जाति हैं, उनका आना रोक देंगे। अगर आप शेड्यूल कास्ट वेलफेयर एसोसिएशन के संविधान को पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि बाबा साहब ने ऐसा उसमें कुछ नहीं लिखा, सबके लिए वो जगह खुली हुई है। भारत के वकीलों को इस मामले में पहल करनी चाहिए, उनको यहाँ आना चाहिए। जो पत्रकार हैं वो सारे पत्रकार, क्योंकि पत्रकार अभी बन रहे हैं, बन नहीं पाए हैं, उनको पूछना चाहिए कि यहाँ की क्या स्टोरी है, क्या स्टोरी नहीं है। बाबा साहब Ambedkar ने जो 1951 में यहाँ पत्थर लगाया था, उसके बाद क्या हुआ, और 1946 में जो ये ज़मीन खरीदी थी क्या हुआ उस समय, तब से लेकर अब तक यहाँ की प्रोग्रेस क्या है, कितना काम हुआ, कितने लोगों का यहाँ वेलफेयर हुआ, कितने देश के लोग जुड़े, कितनी जातियों के लोग जुड़े, कितने शेड्यूल कास्ट एंड टचेबल्स लोग यहाँ कल्याण कर पाए, सरकार से कितनी बात कर पाए। सरकार का यहाँ से संवाद बहुत आसानी से हो सकता है क्योंकि सारे एमपी, सारे एमएलए, सारे मिनिस्टर, सारे लोग यहीं तो रहते हैं और ये जगह यहाँ से आधा किलोमीटर की दूरी पर है जहाँ ये सारे मिनिस्टर और सारे एमपी रहते हैं। पूरी इंडिया की जो पॉलिटिकल पावर है वो यहाँ रहती है। तो जितने भी संगठन हैं उन सबको यहाँ आना चाहिए, इस एसोसिएशन का मेंबर बनना चाहिए। अगर नहीं बनते हैं तो देखना चाहिए कि आखिर रोक के बैठा कौन हुआ है उस सारी एसोसिएशन के मेंबर बनने के लिए।
ये जो बड़े बड़े लोग बड़े बड़े भाषण देते हैं, उनको कम से कम इतना समझना चाहिए कि ये बाबा साहब ने सारे अनटचेबल्स की सेविंग के लिए, सेवियर के लिए, सुरक्षा के लिए, रक्षित करने के लिए जगह खरीदी हुई है। ये पत्थर बार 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 इस बात को चिल्ला रहा है। जो buddhist लोग हैं उनको समझना चाहिए कि यहाँ एक bodhi वृक्ष की शाखा भी लगी हुई है। ये जो पेड़ है पीपल का, ये bodhi वृक्ष की शाखा है जो bodhi वृक्ष से आया हुआ है। इस पर यहाँ आना चाहिए, यहाँ इनको bodhi की पूजा करनी चाहिए, bodhi का यहाँ पे जो वचन है वो करना चाहिए, यहाँ सारे के सारी बातें धमकी होनी चाहिए। यहाँ एक बुद्ध विहार भी बना रखा है, मगर आपको ढूँढने से मिलेगा नहीं। ऐसा लगता है जैसे किसी कार का गैराज हो, सीधा सीधा सा है। या कोई बुद्ध विहार एक मूर्ति कुछ लोगों ने, जो भक्त टाइप के लोगों ने लगा दी है, मगर यहाँ ना कोई देशना होती है। आप अगर एयरपोर्ट से उतरेंगे, रेलवे से आएंगे, बस से आएंगे, बाहर से आएंगे और यहाँ आके बुद्ध विहार ढूंढेंगे तो आपको मिलेगा नहीं। मुझे अच्छी तरह याद है, एक बार मैं यहाँ बुद्ध विहार में बैठा हुआ था, लगभग 20 साल हो गए करीब। तो एक आईएएस अफसर श्याम तागड़े जी आए, सीधे साधे से थे वो, और आने के बाद में वो ढूंढते ढांढते कैसे वहाँ पहुँचे, बाई चांस मैं उनको मिल गया। वहाँ हमारी बातचीत हुई, वो बड़े परेशान हुए। उसके बाद हमारा उनसे बड़ा संपर्क रहा और आज भी उनके साथ दोस्ती है। वो महाराष्ट्र में धम का बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो यहाँ धम के सारे लोग आना चाहते हैं, धम के सारे लोग जुड़ना चाहते हैं, मगर जुड़े किससे, आए किससे? बुद्ध विहार है नहीं, bodhi वृक्ष का यहाँ अता पता है नहीं, किसी को यहाँ पता नहीं है। बाबा साहब ने ये ज़मीन सब लोगों के लिए खरीदी, इसकी जानकारी किसी को है नहीं, कोई किसी को होने देता नहीं। यहाँ के जो वकील हैं जितने भी हैं दिल्ली के आसपास के, वो सब मुर्दा हो चुके हैं। वो एक बार भी ये प्रोटेस्ट नहीं करते कि भाई ये जो दिल्ली शेड्यूल cast वेलफेयर एसोसिएशन का जो संविधान है उसके अनुसार उनकी मेंबरशिप और पूरे भारत की मेंबरशिप और पूरी दिल्ली के लोगों की मेंबरशिप यहाँ बनती है, तो यहाँ सारे लोगों को आना चाहिए। अगर दस दस रुपये भी इकट्ठे करेंगे तो भी यहाँ इतना पैसा इकट्ठा हो जाता है कि ये सरदार जैसे सिख लोग होते हैं उनकी तरह यहाँ जैसे उनका गुरुद्वारा प्रबंधन चलता है, वैसे यहाँ से पूरे भारत के जितने बुद्ध विहार Ambedkar भवन है उनका प्रबंधन चल सकता है। अगर सौ सौ रुपये भी सब लोग यहाँ इकट्ठे करेंगे तो इतना पैसा इकट्ठा हो सकता है कि पूरे भारत में ऐसे भवन सैकड़ों की तादाद में बन सकते हैं। मगर ये जो लोग हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं, अब ये बूढ़े हो चुके हैं, ये नाकाबिल भी हैं, इनके पास काबिलियत नहीं है, इस बात को मान लेना चाहिए। मगर इनमें एक व्यक्ति है जो बहुत अच्छा है, जिसका मैं यहाँ इंटरव्यू दे रहा हूँ आपको, कमर सेन बौद्ध, जो 2000 साल 2010 से यहाँ प्रधान बने हुए हैं। उनकी इच्छा है कि यहाँ काम होना चाहिए, उनकी इच्छा है कि यहाँ बुद्ध विहार बनना चाहिए, मगर ऐसा लगता है कि वो इच्छा को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। तो जितना भारतीय मीडिया है या जो लोग हैं जो ये इस बारे में सोचते हैं, उनको उनके इंटरव्यू करने चाहिए, उनकी परेशानी पूछनी चाहिए कि उनकी जो इच्छा है तो यहाँ पूरी क्यों नहीं हो रही है। क्योंकि मैं उनको बहुत करीब से जानता हूँ, बहुत पास से जानता हूँ। वो एक अच्छे हृदय के अच्छे व्यक्ति हैं। उनको आगे बढ़ा के या जैसा भी हो, यहाँ सब मेंबरशिप सारे लोगों की खुलनी चाहिए और सारी मेंबरशिप यहाँ ओपन होनी चाहिए, क्योंकि Ambedkar भवन जैसा बाबा साहब ने कहा है कि ये सबकी रक्षा करता है, सबकी रक्षा करेगा, आप इसको बाबा साहब ही मान लीजिए। ये मान लीजिए कि बाबा साहब ही यहाँ खड़े हुए हैं, बाबा साहब की ये जगह है जो आपको आशीर्वाद दे रही है। इस आशीर्वाद को लेने के लिए सभी जातियों, सभी cast और सभी तरह के लोगों को, बैकवर्ड को भी यहाँ आना चाहिए। और जो भारत के 120 करोड़ लोग हैं, एक अरब 20 करोड़ लोग हैं, उन सबको यहाँ से आके एक सेंट्रलाइज सिस्टम बनाना चाहिए। पूरा सेंटर पूरे भारत और पूरी दुनिया में चलना चाहिए, जिससे कि संविधान की वजह से इस जो देश इतना आगे बढ़ा है वो लगातार आगे बढ़ता रहे और इसमें रुकावट ना आए। इसलिए ये वीडियो जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर कीजिए। इसके बाद मैं और भी बातें बताऊंगा आपको Ambedkar भवन की, Ambedkar भवन पे क्या होता है क्या नहीं होता है। धन्यवाद। हाँ जी, अपना नाम बताइए।
मेरा नाम कुमार सेन बौद्ध है।
कुमार सिंह भौजी, ये जो पत्थर पीछे लगा हुआ है, क्या ये ओरिजिनल पत्थर है जो बाबा साहब के द्वारा लगा था?
जनाब, वही पत्थर है जो बाबा साहब के द्वारा लगा था। अब क्या है कि लोगों ने इसके बारे में गलतफहमी डाल दी।
क्या गलतफहमी?
गलतफहमी ये डाल दिया कि ये वो पत्थर नहीं है, ये तो नया इन्होंने ये किया है। और ऐसा करने का हमारा क्या वो है, जबकि हमारे लिए तो बाबा साहब की हर चीज़ पूजनीय है, तो हम ऐसा क्यों करेंगे कि उनकी चीज़ को इधर से उधर कर।
तो पत्थर वही है, तो ये आपने लिफ्ट तो नई बनी है, अभी कैसे लगवाया और क्या किया इसमें आपने चेंज?
ये ये लिफ्ट की जगह पे ही पहले लगा हुआ था यहाँ, तो इसलिए इसको इसको यहीं लगाया है।
अच्छा,
आते जाते लोग देखते रहें जरा ये है।
ठीक है।
हम्म।
तो ये आपने दोबारा से
ये दोबारा जो है पत्थर का बैक साइड जो थी, तो एसोसिएशन ने दोबारा जो उधर जो लिखा था सेम चीज़ें वही लिखवा के वैसी जो इधर लगाया है,
अच्छा, आपने जो पीछे इसके पत्थर के खराब हो गया था लिखा हुआ था, उसकी जगह आपने इसकी बैक साइड में सही लिखवा दिया है।
हाँ सही लिखवा दिया, ओरिजिनल है, बा, बाबा साहब के द्वारा लगाया हुआ।
पत्थर ओरिजिनल है, बाबा साहब के द्वारा लगाया हुआ है। ये Ambedkar भवन सारा बाबा साहब ने बनवाया था, एक दो दो रुपए इकट्ठे करके वही है
बाबा साहब Ambedkar ने ये ज़मीन खरीदी थी साढ़े चार हज़ार रुपये की।
जी, साढ़े चार हजार रुपए की।
हाँ जी, 1946 में बाबा साहब ने ये ज़मीन खरीदी थी और ख़रीद करके उन्होंने Delhi schedule caste welfare association को डोनेट कर दी। उसका संचालन Delhi schedule caste welfare association को सौंप दिया था। और इस एसोसिएशन के जो पहले प्रेसिडेंट थे वो थे बैरिस्टर एन शिवराज, वही बाबा साहब की पार्टी के भी वो थे अध्यक्ष।
अभी तो इसके प्रधान आप हैं।
आज आजकल मैं हूँ, मैं मैं 2010 से हूँ।
चलिए चलिए, धन्यवाद।
हाँ।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.